बहुत अच्छा होगा देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि मैं पढ़ान आदमी हूँ शेरो शाइरी से मेरा कोई बहुत गहरा रिष्टा नहीं था लेकिन मैं क्या करूँ मैंने जब इश्च करना शुरू किया तो फिर मैंने शाइरी सुनना शुरू कि इश्च करना शुरू किया तो शाइरी सुनना शुरू कि, मेरी शाइरी होगी तो फिर मैंने शाइरी करनी शुरू कि और जब बच्चे हो गए तो फिर मैं और दाम Coordinator करने लगा मैं बहुत मासूम आदमी हूँ बस सीधा सादा आदमी हूँ खेल नहीं यूँ समझ लीजिए मिट्टी को बशर करना है चरन सिंग बशर हमारी फैरीस के एक बहुत ही मुहतरम और मुस्तनद शायर तश्रीफ ला रहे हैं जनाबे चरन सिंग बशर साब ये बहुत देर से काम कर रही है इस गोड़ा आव मिनका कोई नए भूल आ जाएं तो अच्छा है जी बहुत शुक्रिया बहुत बहुत महबते हैं आपकी एक जमाना हो गया है मुझे यहां आए हुए है जी आपके आपके वाद में उस्ते नहीं पहुत रही है अबरार ने बताया कि वह पठान है और पठान कहे के एक सरदार को बुला लिया है मुझे किसा याद आ गया बाई मुझे जाद दें कि वो जी एक साब ने पठान से कहा कि भाई पठान साथ मैं अपनी गाड़ी बैक कर रहा हूं मेरी गाड़ी बैक करा दीजे तो पठान बोले के हां करो करो बैक करो उसने गाड़ी बैक करनी शुरू की पठान बोला कम बैक कम बैक कम बैक कम बैक कम बैक कम बैक वो पीछे आता रहा और गाड़ी बहुत जोर से खंबे पर टकराई तो उसने का पठान मैंने आफ से कहा था कि मुझे गाड़ी बैक करो तुमने मुझे बताया है नहीं क का मैं कब से खोचे बोलता कि पीछे खंब है खंब है खंब है अब तुम्हारी समझ में नहीं आता तो मैं क्या करूँ दिवरदार तालिय हो जादी बहुत अच्छे बात क्या किया ने राहुल भाईया ने और डॉक्टर महंदर सिंग चोहान ने बड़े मुशायरे को खूबसूरती के साथ सजाया जनाव चलन सिंग बशर साब मैं राहुल भाई साब को महंदर चोहान साब को मुवारख बात पेश करता हूँ कि एक खूबसूरत महफिल आपने सजाई मैं गवर्णर हाउस यूपी में गवर्णर साब का सेक्यर्टी आफीसर रहा तकरीबन बारा साल तो तब मेरी मुलाकात मानिया अरजिन सिंग साब से हुई वहां कई मरतबा बहराल आज मैं आज़ाद हूँ सर्विस से भी आज़ाद हो गया हूँ फोर्स की मैं दोस्तों चार मिस्रों से आगास करता हूँ और मैं आप लोगों से रहुल भाई बतारा खास ये चार मिस्रे इर्शाद बाई इर्शाद बाई इर्शाद बाई इर्शाद पूरी दुनिया में जिस वक्त एक खलफशार है वो जैन में रखें और ये चार मिस्रे मेरे कौमियक जैती की बातें हो रही हैं मैं ये चार मिस्टे हाज़र करता हूँ शरीक हो भाई आबिद भोश में आ जा अर्स किया है कि चरागों के सफर में दबदबा हो आंधियों का शरीकों पीछे लोग जो बैठे हैं वो भी बेदार हो जाएं कि चरागों के सफर में दबदबा हो आंधियों का तो फिर अंजाम जुल्मत के सिवा कुछ भी नहीं है चरागों के सफर में दबदबा हो आंधियों का अरे बाई चरागों के सफर में दबदबा हो आंधियों का तो फिर अंजाम जुल्मत के सिवा कुछ भी नहीं है ये दुनिया नफरतों की आखरी स्टेज में है इला जिसका महबत के सिवा कुछ भी नहीं है बात अच्छा है बाव बाव बजर भाई अरे क्या कहने है बाव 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 ये ताजा भूला रहा है चरागों के सफर में दबदबा हो आंधियों कुछ भी नहीं है ये दुनिया ये मुझ तक ही आएगा ये बंदा मुझ तक है आप परेशान हो मुझे तब मुखातिव है जैसे अवरार कहने थे ना कि एक खुब्सूरत पठान है ऐसे एक खुब्सूरत सरदार आपसे मुखातिव है इसलिए आप इतर उतर भटके नहीं बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत अच्छे बशर भाई ये दुनिया नफरतों की ये दुनिया नफरतों की आखरी स्टेज में है इला जिसका महब्बत के सिवा कुछ भी नहीं है एक चार मिस्वें यहां से पहला मिस्वा आता है वहीं से मुझे पता चलना चाहिए कि कहां पर यह बात कह रहा हूँ मैं यह पहले मिस्वें से मुझे मालूम होना चाहिए शरी को यह कि हवा का जूर हवा का जूर सदा एक सा नहीं रहता हवा का जूर सदा एक सा नहीं रहता कहा तलक ये चरागों को आजमाएगी हवा का जूर सदा एक सा नहीं रहता कहा तलक ये चरागों को आजमाएगी कभी तो होगा उजालों का इक्तदार बशर कभी तो राद चरागों की जद में आएगी कभी तो होगा उजालों का इक्तदार बशर कभी तो होगा उजालों का इक्तदार बशर कभी तो राद चरागों की जद में आएगी विजे भाई ये चार मिसे सुनिये बतार है खास मैं पहले दो मिस्रे जो है उसमें एक हिदायत की शक्ल में आ रहे है और दूसरे मिस्रे आप बताते खुछ समझ लेंगे विजे भाई सुनिये शियर इट्शार नवाल भाई ये चार मिस्रे नहीं मैंने अर्स किया है कि मुखातिब है बशर आज का वो वक्त है इस वक्त कि आपको यगजा होना पड़ेगा फिरकों को छोड़ दीजिए मुखातिब है बशर उन काफिलों से जो राहों में भटक कर खो गए है मुखातिब है बशर उन काफिलों से जो राहों में भटक कर खो गए है मेरे यारो जड़ा हुश्यार रहना कई जाले में कठा हो गए है हाहा वा-वा-व-वा-व-वा-वजद्यार मेरे यारो जड़ा हुश्यार रहना पिक्या इशारा कियें बशर बाई लतीफ杯 वाव वा-व-व-व-व-व-व-व-व मेरा हुसला रहा है भाँ भाँ Here Mu मुकादिब है वशर वनंकाफिरों से जो राहों में भटककर खो गए हैं मिरे यारू ज़्राः रहना कई जाले में कठ्षा हो गए ब्रैद हिस उस रहना कई जाले में कठ्षा हो गए हैं शेर देखें के जब ये सफर नोने शुरू किया नोट बंदी का तो उस वक्त हमने काफी ड्यूटी दी बड़ी लंबी लंबी लाइने लगी लोगों को तमाम परिशानिया हुई उस वक्त ड्यूटी के दोरान चार मिस्ते कहे सर यह सुने चार मिस्ते बहुत अच्छा सुनें दोस्तों चार मिस्ते सुनें के जाल में घड़याल तो आया नहीं कोई मगर जाल में घड़याल तो आया नहीं कोई मगर मचलियां मारी गई बस ये खबर ही आम है जाल में घड़याल तो आया नहीं कोई मगर मचलियां मारी गई बस ये खबर ही आम है आज फिर सारे जमाने पर ये साबित हो गया तू बहर सुरत शिकारी है मगर नाकाम है तू बहर सुरत शिकारी है मगर नाकाम है आज फिर सारे जमाने पर ये आज पिर सारे जमाने पर ये थाबित हो गया तू बहर सूरज शिकारी है मगर नाकाम है ये एक मतला बतरे खास आपकी महबतों की नजर आपकी नज़ और आपकी नज़ ये मतला कर रहा हूँ तो इसके कुछ मानी है मसलसल जूट की जो हवा चल रही है अरस किया है समात करें ये मतला दोस्तों आपकी नज़ ये सच और ये सच ये बैठा है मेरे सामने ये सच तो तूट के कब का बिखर गया होता दूसरा मिसा आ रहा है उसकी हिवादित करनी है दोस्तों कि ये सच तो तूट के कब का बिखर गया होता अगर मैं जूट की ताकत से डर गया होता बहुत शुक्रिया दोस्तों बहुत शुक्रिया अगर मैं जूट की ताकत से डर गया होता अगर मैं जूट की ताकत से डर गया होता और दिल्ली का एक किरदार जो इस दुनिया का सबसे बड़ी टेर्रिस्ट मुल्क है उसकी गोद में उसके प्रेजिडंट की गोद में जाके बैठ गया वो दिल्ली का किरदार और यहां से यह शेर सुने अगर मैं जूट की ताकत से डर गया होता जबी जुकाई भी जबी जुकाई भी तो किसके सामने तुने जबी जुकाई भी तो किसके सामने तुने खुदा के दर पे जो जुकता समर गया होता खुदा के दर पे जुकता वाँ अच्छे वाँ वाँ वजर भाई जबी जुकाई भी तो किसके सामने तुने जबी जुकाई भी तो किसके सामने तूने किसके सामने तूने खुदा के दर पे जो जुकता समर गया होता और सबर से काम ले और ये मतला सुने मुसलसल दुश्मन जांकी सुनेगा दौस्त मुसलसल दुश्मनें जाकी निगेबानी में रहना है जहां घड़यार रहते है उसी पानी में रहना है खुबसूरत वावावावावावावावावावावावाव जहां घड़यार रहते हैं उसी पानी में रहना है और अभी है सबर मुझ में जितना जी चाहे सता ले तू अभी है सब्र मुझ में, जितना जी चाहे सता ले तू, फिर इसके बाद तुझको ही परेशानी में रहना है अभी है सब्र मुझ में, जितना जी चाहे सता ले तू, फिर इसके बाद तुझको ही परेशानी में रहना है दोस्तों हमारे मुलक में ने ने करेक्टर तो नहीं कहूंगा बदकरदार तरह के लोग उभर के आ रहे हैं एक बॉम्बे में एक शक्स नहीं ये कहा बाकि शक्स क्या कहूंगा जाहिल कहूंगा उसे कि उसको अजान की आवास से तकलीफ हुई तो चार मिस्रे दोस्तों मैंने कहे जो सूरज ओड़ के सोता है जो सूरज ओड़ के सोता है गफलत की हवेली में जो सूरज ओड़ के सोता है गफलत की हवेली में तो आवाज अजाँ उसको मियाँ तकलीफ देती है जो सूरज ओड़के सोता है गफलत की हवेली में तो आवाज अजाँ उसको मियाँ तकलीफ देती है अजाँ है रहत जाँ एहल इमा के लिए लेकिन सुना ये है कि शैता को अजाँ तकलीफ देती है बहुतल BOAT CHE Vا Vuck ब़ुक्र नहीं My pardon बहुतल उना भीट लुग बहुत लुग बहुत लुग बहुत लुग वजिए वीड वीड जो सूर जो सूर जो उड़के सोता है गफलत की हवेली में गफलत की हवेली में तो आवाज अजा उसको मियां तकलीफ देती है सुना ये अजा है रहते जां एहल इमा के लिए लेकिन सुना ये है कि शैता को अजा तकलीफ देती है सुना ये है कि शैता को अजा तकलीफ देती है और एक वक्त पड़ा हुआ है जब सक्त वक्त आता है दोस्तों तो हुश्यार रहना चाहिए बशर हर हाल में तुमको खिलाफِ जल्म लड़ना है बशर हर हाल में तुमको खिलाफِ जल्म लड़ना है जरूरत जब पड़े एमान की पहचान हो जाना जरूरत जब पड़े एमान की पहचान हो जाना तकाजा फर्ज का ये है कि जिसने जिन्दगी दी है उसी की रह में हस्ते हुए कुर्बान हो जाना क्या कहने है उसी की रह में बशर हर हाल में तुमको खिलाफِ जल्म लड़ना है जरूरत जब पड़े एमान की पहचान हो जाना वाँ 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 तकाजा फर्ज का ये है कि जिसने जिन्दगी दी है उसी की रह में हस्ते हुए कुर्बान हो जाना और दोस्तों ये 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 जो मिने दोस्त बैटे हुए थोड़ा सा इस चार मिस्टों पर जोड़ा सा मुझे मेरा साथ दे एक मर्दूत का नाम सुना होगा सल्मान रुश्दी का आपने तब मैंने चार मिस्टे कहते कि जो मानते हैं जो मानते हैं तो बस दिल से मानते हैं बशर जो मांते हैं तो बस दिल से मांते हैं बशर तो बस दिल से मांते हैं बशर हमारे खाब में तक्सीम हो नहीं सकती और वो जिस किताब पहे खत्म काइनात तमाम अब उस किताब में तर्मीम हो नहीं सकती बहुत अच्छे वावावावावावावावावावा